अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel. आज से हम फोटोशॉप की जो रिमेनिंग क्लासेस थी, जो सीरीज़ की रिमेनिंग क्लासेस थी, आज उनको हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो पिछली क्लासेस में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई थी। आज की क्लास में मैं आपको Crop Tool, Slice Tool और उस स्लाइस सिलेक्शन टूल से रिलेटेड जो बकाया टूल इसके अंदर हैं वो मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी क्लास की तरफ। जी तो गाइस, यहाँ से मैंने पहले ही एक इमेज ली हुई है ताकि हमारा जो टाइम है वो थोड़ा सा बच सके, ठीक है, क्योंकि क्लासेस बहुत लंबी हो जाती हैं, तो इस वजह से मैंने सोचा कि ये क्लासेस जो हैं वो थोड़ी छोटी सी रखूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा कि अभी ये चारों टूल्स हम पढ़ चुके हैं। ये चारों टूल सिलेक्शन टूल से हवाले से थे, किसी न किसी तरीके से ये चारों टूल सिलेक्शन कर रहे होते थे। हर किसी का थोड़ा सा काम डिफरेंस था, लेकिन सारों का काम, मेन काम जो था वो था सिलेक्शन करना, ठीक है। तो आज की क्लास में हम जो है वो ये Crop Tool पढ़ने वाले हैं। इसको जैसे क्लिक करके होल्ड करके रखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपको चार टूल और नज़र आ रहे हैं, ठीक है। Crop tool, perspective crop tool, slice tool और उसके अलावा जो स्लाइस सिलेक्शन टूल है वगैरह, ठीक है। अब Crop Tool का तो सिंपल मकसद है, जो भी ये आर्ट बोर्ड है आप उसको क्रॉप करना चाह रहे हैं अपनी मर्जी के मुताबिक। क्रॉप यानी कि कम ज़्यादा काटना, छोटा बड़ा करना वगैरह, तो वही क्रॉप का मतलब वही होता है, ठीक है। ये देखें, जितना बड़ा आप करना चाह रहे हैं, छोटा करना चाह रहे हैं, आप उतना कर सकते हैं। अभी ये चारों तरफ से इक्वल बराबर हो रहा है, लेकिन अगर शिफ्ट को दबाकर आप करेंगे तो ये जो है उस हिसाब से ये नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ से भी आप इसको छोटा बड़ा वगैरह जितना आप करना चाह रहे हैं आप वो वाला इसको कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी जो भी आपको क्रॉपिंग वगैरह करनी है, मिसाल के तौर पर यहाँ पर देखें ये क्रॉप हो गया ये वाला एरिया। अब मुझे ये वाला एरिया अलग से क्रॉप करना है तो यहाँ पर देखें ये वाला एरिया मैं अलग से क्रॉप कर सकता हूँ, ठीक है। तो इस हिसाब से जो जो आपको एरिया क्रॉप करना है आप वो वाला एरिया सेलेक्ट करके क्रॉप कर सकते हैं, यानी कि ये भी सिलेक्शन की तरह ही है, सिलेक्शन की तरह ही काम करेगा लेकिन क्रॉप करेगा, ठीक है। और उसके अलावा जो ये जो अंदर टूल है वो भी है पर्सपेक्टिव Crop Tool. ये वाला टूल छोटे से टूल है, इस वजह से मैं थोड़ा सा आपको फास्ट समझा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि इनका ऐसे ज़्यादा काम नहीं है, मतलब हैवी काम नहीं है जो मैं इनको आपको डिटेल में पढ़ाऊँ, इन पर टाइम लगाऊँ, ये सारी चीज़ें करूँ। क्रॉप का मकसद सिंपल क्रॉप करना, जैसे आप अपनी मोबाइल से फोटो निकाल के कोई भी फोटो को क्रॉप कर रहे होते हैं, कोई एक्स्ट्रा एरिया क्रॉप कर रहे होते हैं, तो इन क्रॉप टूल्स का भी यही काम है, ठीक है। तो क्रॉप का सिंपल काम, Crop Tool का जो काम है वो सिंपल क्रॉप करना है, चारों तरफ से क्रॉप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पर्सपेक्टिव Crop Tool. मिसाल के तौर पे वो तो क्रॉप कर रहा था, लेकिन अभी जो आप ये जो क्रॉप पर्सपेक्टिव क्रॉप लिया है, मिसाल के तौर पे मैं इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए ये तो नॉर्मली तो सिलेक्शन हो चुकी है, अब इसको जैसे एंटर करूँगा तो ये वाला जो एरिया मैंने सिलेक्ट किया था वो क्रॉप हो जाएगा। लेकिन पर्सपेक्टिव क्रॉप यानी कि इसको आप अपनी मर्जी के मुताबिक इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसको मैं यहाँ पर लेके जा रहा हूँ कॉर्नर से, ये देखिए, ठीक है, जितना आप इसको करना चाहें क्रॉप। ये देखिए पर्सपेक्टिव का जो मैं एक एग्जांपल दे दूँ आपको कि यानी कि एक शेप है उसको आप थोड़ा सा 3D tilt अंदर बाहर या फिर ऐसे ऐसे दिखाना चाह रहे हैं तो आप उसको पर्सपेक्टिवली दिखाना चाह रहे हैं, लेकिन वो करेगा क्रॉप ही, ठीक है। जितना आप एरिया सेलेक्ट करेंगे उसको क्रॉप करके फिर बाद में उसको पर्सपेक्टिव पे आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पर्सपेक्टिवली यहाँ पर कर लिया हुआ है, यहाँ पर इतना ठीक है, ओके। तो मैं जैसे ही इंटर दबाऊंगा तो यहाँ पर देखिएगा, ये देखिए पर्सपेक्टिव हो चुका है। पर्सपेक्टिव एक किस्म की जो है वो टिल्ट करना या फिर स्क्रैच करना, या जैसे हम किसी चीज़ को खींचते हैं वगैरह तो वो स्ट्रेच हो जाती है, तो ये भी पर्सपेक्टिव भी उस हिसाब से करेगा। तो इसमें स्ट्रेच में हम क्या करते हैं, उसको खींचते हैं। इसमें आप क्या कर सकते हैं, अंदर बाहर लेफ्ट राइट वगैरह जो भी आप करना चाह रहे हैं पर्सपेक्टिव के हिसाब से, तो इमेज को आप उस हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। कंट्रोल जेड करके मैं इसको वापस लाता हूँ और यहाँ पर ये स्लाइस टूल। स्लाइस टूल मैंने आपको इलस्ट्रेटर वाली सीरीज़ में बहुत अच्छे से डिटेल से समझा रखा है। तो यहाँ पर भी जो स्लाइस टूल है वो बिल्कुल सेम ही काम है। अगर आपने स्लाइस टूल इलस्ट्रेटर वाली पूरी सीरीज़ देखी है तो आपको स्लाइस टूल आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड हमेशा करता हूँ कि पहले आप इलस्ट्रेटर वाली सीरीज़ देखा करें, फिर आप फोटोशॉप की सीरीज़ देखा करें, क्योंकि इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप में तकरीबन, जैसे मैंने पहली क्लास में भी आपको बताया था कि इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप के जो टूल्स हैं वो तकरीबन जो मैं 90% अगर कहूँ तो सेम ही है, ठीक है। कुछ टूल्स ऐसे हैं तो वो डिफरेंट होते हैं, लेकिन 80 to 90% जो टूल्स हैं वो बिल्कुल तकरीबन इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप में सेम ही हैं, ठीक है। तो स्लाइस का मकसद होता है कि उसको पीसीज में कट करना, ठीक है। अब यहाँ पर देखें मैंने इसको यहाँ पे पीसीज पे कट कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने इसको पीस में कट किया, इसको यहाँ पर मैंने दूसरे पीस में कट कर लिया, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको तीसरे पीस में कट कर लिया। तो ये देखें ये जो इमेज है वो सारी पीसेस में कट हो चुकी है, यानी कि ये जो इमेज मैंने पूरी पोस्ट यहाँ पर रखी थी, ये पहले पूरी पोस्ट थी, लेकिन अब जो है वो पीसेस में ये कट हो चुकी है, ठीक है। अगर मैं इसको इंपोर्ट करूँगा या एक्सपोर्ट करूँगा तो ये पीसेस में कट होगी। जैसे मैंने इलस्ट्रेटर वाली सीरीज़ में मैंने आपको बताया था कि आपको स्लाइस टूल को यूज़ करते हुए अगर किसी भी चीज़ को स्लाइस करके करेंगे और उसको एक्सपोर्ट करेंगे तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो अलग अलग टुकड़ों में आपके पास एक्सपोर्ट होंगी, ठीक है। और उसके अलावा जो इसके अंदर जो चौथा टूल है वो है स्लाइस सिलेक्शन टूल, ठीक है। जो ये आपने स्लाइसेस कर ली हुई है, अगर आप इसको सिलेक्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर देखें ये बड़ा कर लिया, ये छोटा कर लिया, और उसके अलावा ऊपर नीचे से ये देखिए जितना भी आप करना चाह रहे हैं, यानी कि कहने का मकसद ये कि जो आपने जो स्लाइसेस वगैरह की हैं उनकी सिलेक्शन और उनको डिलीट करना, ये सारा कुछ ये आपको ये जो टूल है वो आपको करके देगा। ये देखिए सारा कुछ जो है वो डिलीट होता जाएगा। तो जैसे आप स्लाइसेस बनाएंगे, पीसेस बनाएंगे और उन पीसेस को अगर आप दोबारा सिलेक्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि वो जो स्लाइस टूल है वो तो सिर्फ स्लाइसेस करेगा, उसको सिलेक्ट नहीं करेगा। तो उस स्लाइस टूल के लिए उन्होंने एक अलग से टूल रखा हुआ है, स्लाइस सिलेक्शन टूल, जो कि उन स्लाइसेस को सिलेक्ट करके डिलीट भी कर सकता है, छोटा बड़ा भी कर सकता है, आगे पीछे या फिर जो भी मॉडिफिकेशन आपको करनी है वो भी यहाँ पर कर सकता है। तो ये जो चारों टूल्स है बिल्कुल बहुत छोटे से टूल थे, तो मैंने सोचा कि आज की छोटी सी क्लास ही रखता हूँ ताकि इनको बासानी में आपको समझा सकूँ, क्योंकि इनका एजेंट बड़ा काम नहीं है, सिंपल क्रॉप करना काम है। आप क्रॉप कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, जो भी आपकी मर्जी आप कर सकते हैं। मैं हमेशा आपको रिकमेंड करता हूं कि जो भी चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूं, सिर्फ मैं ही नहीं कोई और भी जो भी चीज़ें आपको पढ़ा रहा है, तो थोड़ी सी खुद की प्रैक्टिस भी ज़रूर किया करें, ठीक। अब मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं आपको अगर एक टूल को मैं लेके लेंदी अगर मैं आपको समझाने बैठूंगा ना, तो एक टूल ही 10 मिनट से 5 से 10 मिनट ले लेगा। और उसमें देखें आप यहाँ पर देखें 4 टूल्स थे, तो अगर 5-5 मिनट तो 20-30 मिनट की लंबी क्लासेस हो जाती हैं, जो कि मैंने देखा है कि एनालिटिक्स यूट्यूब के देखें कि बहुत सारे लोग उसको देखना पसंद नहीं करते। तो इस हिसाब से मैंने सोचा कि आज से मैं छोटी छोटी क्लासेस बनाऊंगा, समझाऊंगा मैं आपको डिटेल में, जितना हो सके कि मैं आपको चीज़ों को कंसाइज करके डिटेल में समझा दूँ। मेरी पूरी कोशिश यही होगी कि मैं आपको आप तक वो सारी चीज़ें समझा सकूं, लेकिन खुद की भी प्रैक्टिस किया करें, थोड़ी सी चीज़ों को समझा करें, चीज़ों को प्रैक्टिस किया करें। जो चीज़ समझ में नहीं आ रही फिर आप मुझसे कमेंट्स में या फिर इनबॉक्स वगैरह जो भी मैसेज आप कर रहे होते हैं वो आप पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि छोटी सी क्लास भी आपको आज पसंद आई होगी। ये छोटे से टूल से, 4 टूल से, तो इस वजह से मैंने इसको क्लास को छोटा रखा, ठीक है। तो ये वाली सारी चीज़ें भी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये चीज़ें सारी चीज़ें पसंद आई हैं, क्लासेस आज की क्लास पसंद आई है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ आपसे एक नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।